इस क्वेश्चन को देखिए 46 को इसमें 30 हो जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे 15 टू जा थर्टी, इसको 1 से 30 हो जाएगा और 2 से डिवाइड करेंगे तो 15, 3 से 10 और इसका डिफरेंस हो गया 7। आ गया हमारा factor. कुछ नहीं करना होता है बस, और बड़ा वाला को माइनस में छोटा वाला को प्लस में, तभी तो माइनस में आएगा ना। मेरा समझाने का तरीका थोड़ा अलग है, मेरा उतना स्टैंडर्ड भाषा का हम इस्तेमाल नहीं करते पढ़ाते समय, क्योंकि ये बिहार है और बिहार में ज़्यादा स्टैंडर्ड भाषा का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि बिहार में जो सीबीएसई बोर्ड के बच्चे भी होते हैं ना, तो आप उनसे ज़्यादा इंग्लिश का उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि वो भी जो है इंग्लिश पढ़ते हैं यहाँ पर, ना वो हिंदी में सही होता ना ही वो इंग्लिश में सही होते हैं, तो उनको भी बीच वाला भाषा समझाना होता है। और समझाने का कोई भी लैंग्वेज नहीं होता, किसी भी लैंग्वेज में आप जिस लैंग्वेज में समझाना ज़्यादा बेटर है उस लैंग्वेज में आप समझा सकते हैं, जिसमें जो कम्युनिकेशन वाला, तो ये ज़्यादा ज़रूरी होता है। चलिए यहाँ पर फाइव कॉमन लेंगे तो टू एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। इस क्वेश्चन को देखिए, ये बहुत ही आसान है, इसका factor जो इसी में छुपा हुआ है, तो 21 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 105 आ जाएगा, और मल्टीप्लाई करने पे तो आया 105, लेकिन जब इसको सब्ट्रैक्ट जरा करके देखें तो 16 भी तो आ जा रहा है, तो अब इसका factor ढूंढने का जरूरत नहीं, आपका पता चल चुका है 21 और 5 इसका factor हो जाएगा। तो फाइव एक्स स्क्वायर, और आपको क्योंकि माइनस में आया है तो छोटा वाला को फाइव एक्स को ये इसका जो factor होगा तो फाइव और ट्वेंटी वन होगा, तो और बड़ा वाला को माइनस में रख लेंगे माइनस ट्वेंटी वन, तो ये तो फटाफट कॉमन ले लेंगे और x प्लस वन आ गया, और यहाँ पर भी ट्वेंटी वन को कॉमन ले लीजिए तो x प्लस वन आ गया, तो ये आपका बन चुका है five x plus twenty one और x प्लस वन। बहुत ही आसान सवाल था ये, हमको लगता है। इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली कितना आ जाएगा टू हंड्रेड टेन। अभी तो देखते के साथ पता चल गया है, लेकिन आपको हम बता देते हैं, इसमें देखते के साथ पता क्या चल रहा है कि इसका जो factor होगा वो टेन और ट्वेंटी वन होगा, दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो टू हंड्रेड टेन आ जाता है, और गैप कितने का आता है इलेवन का। आप ऐसे भी कर सकते थे, पहले वन से डिवाइड करके फिर टू से थ्री से फोर से, तो टेन टाइम में तो आ ही जाता है ना। तो चलिए अब जब आ गया है तो हम इसको बना ही लेते हैं, और इसको माइनस में और इसको प्लस में रखना पड़ेगा क्योंकि माइनस में है यहाँ पर, तो जब माइनस बड़ा होता है तभी हम लोग माइनस लिख सकते हैं। तो plus ten x minus twenty one x minus thirty five, common लेंगे तो यहाँ पर टू एक्स को कॉमन ले सकते हैं, थ्री एक्स, और यहाँ पर हो जाएगा जब टू कॉमन लिए तो अंदर में फाइव हो जाएगा, क्योंकि डिवाइड कर देता है, <clears throat> थ्री एक्स प्लस फाइव हो जाएगा, सेवन कॉमन लेना पड़ेगा, दोनों का एच सी एफ सेवन आ जाएगा। तो अब फाइनली आपका आंसर आ चुका होगा थ्री एक्स प्लस फाइव एक आंसर आ गया, दूसरा टू एक्स माइनस सेवन आ गया। हम लोग फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए जरा 49 को, ये सवाल हम आपको बताने जाएंगे, आप गुस्सा जाइएगा, आप बताएंगे तो। चलिए इसको वन, वन एट्टी आ जाएगा, और वन एट्टी को तो आपको पता ही है, तीन का जब मार्जिन होता है तो ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन करेंगे तो मार्जिन भी थ्री, थ्री का आता है और मल्टीप्लाई करने पर इतना। तो ये सवाल आपको हम बता रहे हैं, आप लोग गुस्सा आ जाइएगा बेमतलब का। तो यहाँ पर माइनस फिफ्टीन एक्स करना पड़ेगा क्योंकि माइनस में आंसर लाना है बहुत बार, लेकिन मेरा आदत बहुत ख़राब है, आप लोगों को बहुत छोटा छोटा चीज़ बताते रहते हैं, लोग सामने में रहते तो गुस्सा ही आते हैं आप लोग। <laughs> फाइव अंदर में थ्री एक्स और प्लस फोर हो जाएगा। ये कॉमन लेने वाली बात हम इसीलिए नहीं बोल रहे क्योंकि आप ज़्यादा आपको सीखना है तो पीछे वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें बताए हुए हैं कॉमन लेना। और थ्री एक्स माइनस फाइव ये भी आपका बन चुका है। आज का लास्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, इसके बाद हम लोग अगले वीडियो मिलेंगे। चलिए उसको भी सॉल्व कर ही लेते हैं। जितना हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं उतना बउआ वाला क्वेश्चन सब आते जा रहा है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन बना रहे हैं और ये सवाल है, सवाल का लेवल जरा देखिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए फटाफट तो सेवेंटी आ जाएगा। और आपको क्या करना है, नाइन लाना है ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे, और मल्टीप्लाई करना है फोर्टीन। वन से टू से थर्टी फाइव टाइम्स में डिवाइड हो जाता है, और थ्री से तो होगा नहीं, फोर से भी नहीं होगा, फाइव से हो जाएगा फोर्टीन टाइम्स में, और सब्ट्रैक्ट करने पर नाइन भी आ जा रहा है, तो ये भी बन ही गया आपका। और आपको ये माइनस में और ये प्लस में रखना पड़ेगा, तभी आपको यहाँ पर माइनस में आ जाएगा, नहीं तो नहीं आएगा। बहुत ही आसान था। फाइव एक्स को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर टू एक्स आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा, और यहाँ पर क्योंकि अंदर में टू लिखना है तो सेवन को कॉमन ले लेंगे तो टू एक्स और प्लस वन हो जाएगा। तो ये आपका बन गया। आज का ये लास्ट सवाल था। आप, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को बहुत ही मज़ा आया होगा, आप लोग कुछ नया सीखने को मिला होगा। एक नया चीज़ तो प्लस वाला चीज़ बताए हैं कि प्लस में जब नंबर होता है तो कभी भी सब्ट्रैक्ट करने की, जब पूरा प्लस में होगा ना, सब्ट्रैक्ट करने की कोशिश ना करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो बैलेंस ही नहीं बनेगा। फिर आप कहिए कि हम तो फैक्टराइज सही किए हैं, कभी कभी फैक्टराइज सही हो जाता है, factor सही निकाल लेते हैं, उसके बावजूद भी आपका आंसर नहीं आएगा। और आप खुद ही अपने, आप खुद ही चेक कर लीजिए, ये ऐसा सवाल है ना कि आपको खुद पता चल जाए कि यहाँ पे हम गलत कर दिए हैं। तो थोड़ा सा सावधान रहेंगे, factor निकालना तो आप सीख ही गए होंगे। अब हम मिल, मिलते हैं हम लोग 51 से लेकर के। अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए।